बॉस का क्या है, मेरे बॉस ने अभी अभी डेटा थमाया है मुझे और उन्होंने बोला है क्या कि 15 मिनट के अंदर मुझे कंप्लीट इस डेटा को एनालिसिस करके रिपोर्ट लेके मेरे केबिन में पहुंचो। अब इस डेटा को ओपन कर चुका हूं और मुझे समझ नहीं आ रहा इसमें मैं इतने जल्दी में क्या एनालाइज करूं। ऐसे में जब कुछ नहीं सूझ रहा होता है तो ideas आता है और उसी ideas फीचर्स को लेकर आप लोगों के सामने मैं हाजिर हूं। artificial intelligence का एक बेहतरीन नमूना विद एग्जाम्पल आप लोगों के सामने रखता हूं। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 ideas फीचर्स, इसके जरिए मैं आप लोगों के सामने artificial intelligence का इंटेलिजेंस दिखाने की कोशिश करता हूं। ये रहा मेरे पास डेटा सेट, मेरे बॉस ने अभी अभी थमाया है और उन्होंने बोला है कि 10 से 15 मिनट के अंदर मेरे केबिन में कंप्लीट इस डेटा को एनालाइज करके रिपोर्ट लेकर हाजिर हो। इस डेटा को हम लोग एनालाइज कर सकते हैं बट हमें उसके लिए टाइम चाहिए, लेकिन यहाँ पे टाइम जैसा फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है उनके लिए, टाइम नहीं उनके पास। ऐसे सिचुएशन में मेरे पास एक ideas है और उस ideas का नाम है होम टैब के अंदर आपको मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 अगर आपके पास है, नहीं है तो इंस्टॉल कर लीजिए। अंदर बहुत सारे आपको नए फीचर्स ऐसे मिलेंगे जो पुराने फीचर्स के कंपैरिजन में बहुत आसान कर देगा आपका काम, इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा। तो यहां पे अब मेरे पास एक फीचर्स है ideas. होम टैब के अंदर आपको मिलेगा ideas. यहां पे आपको ideas नहीं दिख रहा है, उसके जगह पे एनालाइज डेटा दिख रहा है क्योंकि ये थोड़ा सा और अपडेट हो गया है। अदरवाइज आपको यहाँ पे ideas ही दिखेगा ऑफिस 365 में। ये थोड़ा सा इन्होंने और अपडेट कर दिया है। यहाँ पे ऑप्शंस में चले जाएंगे और यहाँ पे अगर मैं आपको कस्टमाइज रिबन के अंदर दिखाऊं तो होम टैब के अंदर ये ideas टैब। अब देखिए मेरे पास ये एक सिंपल डेटा है, अभी इसको मैंने टेबल में भी कन्वर्ट नहीं किया है, ठीक है। अब मैं इसको एनालाइज करना चाहता हूं, तो एनालाइज करने के लिए मैं कर्सर इनसाइड द डेटा रखता हूं, ठीक, और ये आप एनालाइज डेटा या ideas यहाँ पे होगा आपके सिस्टम में, ऑफिस 365 अगर आपके पास होगा तो इस पर क्लिक करेंगे। ये मुझे बहुत सारे चीजें रेकमेंड करके अपने आप दे देगा, ठीक है। जब तक बॉस 15 मिनट के, यहां तो 2 मिनट 3 मिनट में काम कर दूंगा, ठीक है। यहां पे आपके सामने एनालाइज डेटा ideas ये आपके सामने हाजिर है और आपको ये बहुत सारे रिकमेंडेशन के साथ आया है। अब आप यहां पे देखिए sales by profession and area, sales by profession and area, यहां पे आपको बहुत सारे चार्ट का भी ideas देगा ये। अगर मुझे सर ने उसी टाइम आमने सामने बिठा के पूछते गए क्वेरी तो मैं विद इन सेकेंड सारा काम उनका करते जाऊंगा। ये अभी आपको करके दिखाऊंगा मैं। मान के चलते उन्होंने पूछा कि जरा सेल्स बाय प्रोफेशन बताओ तो, और उसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, तो आपको जरा भी टाइम नहीं लगेगा। आप जाइए इंसर्ट पिवट चार्ट, यहीं से यहीं उसमें से डेटा एक्सट्रैक्ट और आपके सामने इंसर्ट पिवट चार्ट। उसी तरीके से sales by area and gender, ये भी आपके सामने हाजिर है। Sales by area and gender, that means gender wise area wise sales report, यहां पे इंसर्ट पिवट चार्ट ये रहा।
साथ के साथ इस डिफॉल्ट कुछ ideas के साथ साथ show all 21 result, that means उस डेटा के बेस पे और 21 रिजल्ट और भी हैं हमारे पास। तो ये तो था इस डेटा के बेस पे रिकमेंडेशन, ठीक है, कि इन्होंने रिकमेंड कर दिया कि आप इस डेटा के बेस पे ये ये चीजें लेके आ सकते हैं, इवन ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के थ्रू या वैल्यू बेस्ड रिप्रेजेंटेशन के थ्रू, ठीक है। साथ के साथ अगर इससे भी सेटिस्फैक्शन नहीं मिलता है तो आपके पास एक और ऑप्शन है। अब आपको इसके ब्यूटी का अंदाजा लगेगा, artificial intelligence के इंटेलिजेंसी का पता चलेगा इसके थ्रू। ये रहा एनालाइज डेटाज और ideas में यहां पे आपके सामने कुछ ये सजेशन भी देगा। सजेशन में आपके सामने जैसे अगर आप जानना चाहें कि टोटल सेल्स ऑफ वेस्ट, इस पे क्लिक कीजिए और आपके सामने डेटा हाजिर हो जाएगा। टोटल सेल्स ऑफ वेस्ट इतने का हुआ है टोटल सेल्स वेस्ट जोन में। उसके अलावा अब बॉस ने क्या किया, ये तो सजेशन था इनका अगेन। अब बॉस ने अपने मन से क्वेश्चन पूछना स्टार्ट किया, मुझे सामने बिठाया और रैपिड फायर क्वेश्चन दागना स्टार्ट किया। तो जो जो क्वेश्चन पूछते जा रहे हैं विद इन सेकेंड आपके सामने सॉल्यूशन इस एआई टूल के थ्रू ये रहा। जैसे उन्होंने पूछा कि एक बात बताओ टोटल मेल कितने हैं, टोटल फीमेल कितने हैं, तो यहां पे हमने लिखा टोटल मेल, ये मुझे काउंट करके बताएगा टोटल मेल ये रहा 48 और टोटल फीमेल कितने कस्टमर हैं, टोटल फीमेल 16 कस्टमर है। उसके अलावा अब पूछते हैं कि एक काम करो, मुझे टॉप 3 सेल्स अमाउंट, तो टॉप 3 सेल्स अमाउंट, ये बहुत ही समझदार है और आपके सामने लेके एक एक डेटा को हाजिर करता जाएगा। ये रहा मोनिका, विपुल और भानु, ये टोटल 3 कस्टमर हैं जिनका सबसे ज्यादा का सेल अमाउंट है। उसके बाद सर पूछते हैं कि एक बात और सबसे कम का सेल किसने किया है, लोएस्ट सेल्स पर्सन है ना, तो निकाल के दिखा रहा है, ये रहा रिद्धि सरल सबसे कम सेल। उसके बाद अगर सर पूछते हैं कि ईस्ट जोन में कितने का सेल हुआ है, तो sales amount of east zone, ये देखिए ये रहा 165711 sales where area is east. अब अगर सर बोलते हैं कि फरवरी महीने में कितने का सेल हुआ है, तो आप पास कर दीजिए टोटल सेल्स इन फेब। देखते हैं 2021 फरवरी में sales by year of date where date is February. उसके बाद अगर सर ये जानना चाहते हैं कि जितने भी हमारे कस्टमर हैं उनका टोटल सेल में कितने कितने परसेंटेज का कंट्रीब्यूशन है, ऐसे सिचुएशन में आप पास कर दीजिए percentage of total sales for each customer. ये रहा आपके सामने रिपोर्ट हाजिर, इंसर्ट प्योर चार्ट और साथ के साथ ये रहा कस्टमर वाइज इतने इतने परसेंटेज उन्होंने सेल में योगदान दिया अपना। अब अगर मैं कस्टमर वाइज सेल्स जानना चाहता हूं तो मैं पास कर दूंगा टोटल सेल्स बाय कस्टमर, इस पे क्लिक किया, ये रहा टोटल सेल्स बाय कस्टमर और आपके सामने एक और फर्क दिखेगा, देख लीजिए यहां पे डेटा जो है सम ऑफ सेल्स अगर आपको दिख रहा होगा, ये आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में दिख रहा होगा, एक बिल्कुल इन सीक्वेंस डेटा दिख रहा होगा। देखिए डिसेंडिंग ऑर्डर, ऑर्डर भी आपको साथ के साथ करके दे दिया, देख लीजिए टोटल सेल्स बाय एरा कस्टमर। अब मान के चलते हैं पिवोट टेबल बन चुका है और मेरा सोर्स जो डेटा है उसमें कुछ अपडेट करूं तो यहां पे भी अपडेट हो जाना चाहिए। तो अगर ये आपका जो कस्टमर टेबल है मेन टेबल, ये अगर आपका टेबल नहीं बना हुआ है, ऐसे सिचुएशन में आपको दोबारा डेटा सोर्स में जाकर अपडेट करना पड़ेगा, है ना, अपडेट डेटा सोर्स। यहां पे इसको अगर मैं टेबल में कन्वर्ट कर दूं तो कंट्रोल टी, अब आपने इसको टेबल में कन्वर्ट कर दिया और अब जाके नीचे एक और डेटा ऐड कर दें 9999। अब आपने यहां पे ऐड कर दिया ना, दैट मीन्स आपने डायनामिकली ऐड किया है। तो अब आपको वहां पे मैनुअली पास करने की जरूरत नहीं है। अब आप इस पे सीधे राइट क्लिक करें और रिफ्रेश करके चेक करते हैं कि क्या ये हमारा काम कर पा रहा है कि नहीं। देख लीजिए आपका ये डेटा अपडेट भी हो गया और सॉर्ट हो गया, वहां पे चला गया डबल नाइन डबल नाइन अनिका मिश्रा ये रही। तो क्या कहते हैं, ये कैसा रहा ideas? आपको 15 मिनट भी टाइम लगा या जैसे ही उन्होंने सवाल किया आप केबिन में जाके बैठ गए लैपटॉप खोल के सामने कि हाँ जी सर पूछिए क्या क्या क्वेरी आपकी। तो ये था हमारा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का नया फीचर ideas, और मैं उम्मीद करता हूं ये आइडिया आपको काफी पसंद आया होगा और इंटरेस्ट भी आपका बिल्ड हो रहा होगा ऑफिस 365 की तरफ मूव करने की। इस उम्मीद में कि आप लोग जो सीखते आ रहे हैं वो साथ रखना है और साथ के साथ जो भी चीजें अपडेट होती जा रही है उसको खुद में भी अपडेट करना है। अब आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कुछ ना कुछ बेहतरीन आइडिया के साथ, सिर्फ और सिर्फ आप सभी लोगों के बेहतर कल के लिए। Thank you for your love and support to Innozant channel. Thank you दिल से।